जार्खन के मुख्मंत्री हमासुरे नेवित मंत्री रामिस्तर उराउं स्वास मंत्री बन्ना गुपता और सरम नियोजन मंत्री सत्यानद भुकता के साथ बैठक कर स्कूल, कोलेज और प्रिशा समंदिर हम फिसला लिया। साथ साथ में जार्खन के वासियों सभी आगरा किया है। आए सुनते हैं जार्खन के मुख्मंत्री हमासुरें की कुछ बातों को। कई महत्पूर्ण बिचार कई सुझाओं हमारे विप्रक्य साथियों के दरब से आया है। और मौझूदा हालात को ध्यान में रखकर सरकार ने कुछ प्राथमिक देने प्राथमिक दस्तर पर कुछ नेने लेने लिया है जो हम आपको बताना चाहते हैं। प्राज में जो वास्तवी किस्तिती है वो लगबग आप सब लोग अपने एर्थियत अपने महले में चीजों को आप लोग महसूस कर रहे हैं देख रहे हैं। अपने सेमित संसादनों के माध्यम से बेबस्ताओं को सुदेड करते हुए और मजबुती से लोगों के स्वास्त लाब कैसे हम देपाएं। इस विशे पर हम लोग लगातार प्रयासरत हैं। पूरे राज में टेले अस्तर पर ऑक्षिजन युक्त बेट का उप्रप्त कराना। राज में आत्मरक्षक दवाओं की उप्रप्ता के लिए लगातार प्रयास करना। राज के परमुक शहरों में हमारे मुख्य मेडिकल कॉलेज में रिसेश सेंटर में बेडों की संख्या बढ़ाना हम लोग ने सुनिशित कर लिया हैं। लेकिन जैसे जैसे बेड़ें बढ़ रही हैं वैसे वैसे ओकॉपेशन भी बहुत तेजी से हो रहा है। बहुत तेजी से लोग उन रिक जगों को भर रहे हैं। इसका मतलब कि यहां पर अभी संकरमन की इस्थिति में गती में कमी नहीं आई है। अभी यह गती कप तक रहेगी यह कहपैना बड़ा मुश्किल है फिर भी हम लोगों ने इस संकरमन को थोड़ा इसका जो रफतार है उस में कमी करने के लिए जो हम लोगों का इस संकरमन का जो जेन है उसको ब्रेक करने का कुछ हम लोगों ने प्रातमिक स्तर पर नेने लिया है जैसे कि अभी ये नेने लिया गया है कि सभी स्कूलें अब बंध होंगी सभी कॉलेजेस बंध होंगे सभी कोचिंग सस्थाएं बंध होंगी सभी ट्रेनिंग सहस्थाएं बंद होंगी सभी आईटियाई बंद होंगे सभी आंगनबाडी के अंदरे बंद होंगे साधीक के कारकरम में अधिक्तम संख्या जो 200 रखे गई थी उसो घटागर 50 कर दिया गया है 50 से अधिक लोगों की संख्या ना बढ़ाएं यह हम लोगों का आगरह होगा और राज में होने वाली अगामी जितने भी परिक्षाएं हैं किसी भी अस्तर की स्कूल के हों, कॉलेज के हों इंट्रेंस हों या फिर किसी भी सस्तागत परिक्षाएं हैं सभी परिक्षाओं को अगले आदेस तक रद किया जाता है समय से में पर सरकार दोरा और भी निर्णे लिये जा सकते हैं जो राज हित में यहां के लोगों के हित में हो यहां के इस संकर्मन को कंट्रोल करने के हित में हो इसलिए आप सब लोगों से आग रहे हमारा कि इस संकर्मन को बहुत हलके में नालें पहले के संकर्मन से यह अभी के संकर्मन एक घातक रूप में हम लोग के सामने आ रहा है जहां बच्चे बुड़े नौजवान सभी लोग इसके लपेट में आ रहे हैं इसलिए सभी विसे इसका नौजवानों से मेरा आग रहा है कि थोड़ी दिनों के लिए हम लोग अपने मौजमस्तियों को अपने चीजों को बंद करें इदर उदर बेबज़ा गुमना बंद करें ताकि इसका जो चेन रियक्शन है इसमें ठहरा हुआ इसमें रुकावट हो नहीं तो बहुत मुश्किले होंगी चीजों को हालात को संभालना और ये मान के चलें कि जिससे भी आप मिलते हैं वो अगला करोना संक्रमीत है और इसी सोच के साथ आप अपने कदमों को आगे बढ़ाएं अगर कोई अगला संक्रमीत है आप उससे संक्रमीत होंगे आपके पूरे परिवार, आपके बालबच्चे, आपके जितने भी रिस् कोई भी सहर में नागो में और जो भी आवशत्ता नुसार कोई भी निकलते हैं विसेश परिसिती पे आप निकल सकते हैं लेकिन मूह में मासट जरूर लगाएं लोगों कसे दूर्यां जरूर जितना अधिक तरम आप बना सकते हैं उतना बना के रखें भीड के जुन में बिल्कुल ना रहे यह हम लोग कागरा होगा धन्यवाद